Jai mata di दोस्तों, क्या आप जानते हैं कैसे प्रकट हुई देवी महामाया? कौन थे मधु और कैटभ? आखिर कैसे हुई इनकी उत्पत्ति और किसने किया इनका वध? जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। प्रलय काल के समय जब पूरा संसार जलाशय हो गया था, उस समय भगवान विष्णु शेषनाग शैया पर लेटे निद्रा कर रहे थे। तभी उनके कानों के मैल से दो भयंकर राक्षस प्रकट हुए, जिनका नाम मधु और कैटभ था। उन दोनों राक्षसों ने भगवान विष्णु की नाभि से निकले कमल में बैठे ब्रह्मा को कहने का प्रयास किया। तब ब्रह्मा जी डर गए और उन्होंने महामाया निद्रा देवी की स्तुति की और कहा कि हे देवी, भगवान विष्णु की आंखों से बाहर आ जाइए और प्रभु के मन में इन दोनों राक्षसों के वध करने का उत्साह जगाइए। तब वे भगवान के नेत्रों से निकलकर ब्रह्मा जी के समक्ष आ खड़ी हुई। तब श्री हरि ने उठकर उन दोनों राक्षसों के साथ पाँच हजार साल तक केवल बाहु युद्ध किया। इधर महामाया ने उन्हें मोह में डाल रखा था, इसलिए वे भगवान विष्णु से कहने लगे, हम तुम्हारी वीरता से प्रसन्न हुए, मांगो क्या वर मांगना चाहते हो। फिर श्री हरि ने मुस्कुराते हुए कहा, यदि तुम मुझसे प्रसन्न हो तो मेरे हाथों मारे जाओ। घमंड में चूर मधु और कैटभ बोले, जहाँ पृथ्वी जल में डूबी ना हुई हो वहाँ हमारा वध हो। तब तथास्तु कहकर शंख, चक्र और गदा धारण करने वाले श्री हरि ने दोनों के मस्तक को अपनी जंघा पर रखकर काट डाला। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।